सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 23 नवंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए इस प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किसे सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा उमा शर्मा को। तो प्रख्यात कथक नृत्यांगना है ये उमा शर्मा, जिनको भारतीय शास्त्रीय संगीत व नृत्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्हें प्रतिष्ठित सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो जम्मू कश्मीर के जो पूर्व राज्यपाल हैं कर्ण सिंह और सरोद वादक हैं उस्ताद अमजद अली खान, उन्होंने इन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया। बाकी आप जानते हो केपी कुमारन को मलयालम फिल्म निर्माता हैं, अभी केरल का हाईएस्ट फिल्म अवार्ड इनको मिला था जिसको कहते हैं जेसी डैनियल अवार्ड। और दीपक धर अभी बोल्ट्समैन पुरस्कार इनको मिला और ए सेतु माधवन अभी एजुथचन पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। ये नाम भी न्यूज में थे, याद रखना। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, अभी पूर्वोत्तर के पहले क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इसका उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा सिलचर में। और ये सिलचर कहां पर है? असम में। और वर्तमान में हमारे आयुष मंत्री कौन है? सर्बानंदा सोनोवाल, जिन्होंने ही अभी असम के सिलचर में क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान के अत्याधुनिक परिसर का उद्घाटन किया है। और इस तरह से याद रखना, ये उत्तर पूर्व यानी कि नॉर्थ ईस्ट में पहला यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र है। और इसका उद्देश्य क्या होगा? यूनानी चिकित्सा पद्धति को बढ़ावा देना। अब देखो यहाँ पे दो शब्द आपके सामने आ रहे हैं, आयुष और यूनानी। तो यहाँ पे आयुष का मतलब आपको पता होना चाहिए, इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? ए मतलब होता है आयुर्वेद, वाई मतलब योगा एंड नेचुरोपैथी, यू मतलब हो गया यूनानी, एस मतलब हो गया सिद्धा और एच मतलब हो गया होम्योपैथी। हमने कहा एक होता है यूनानी, तो यूनानी से आपको याद आएगा विश्व यूनानी दिवस, ये हम मनाते हैं 11 फरवरी को। प्रसिद्ध भारतीय यूनानी चिकित्सक थे हकीम अजमल खान, उनकी जयंती को ये दिन मनाया जाता है। और अगर आपसे मान लो पूछ ले एग्जामिनर कि बताओ भैया Central Research Institute of Unani Medicine ये कहाँ पर है, तो आंसर कर देना हैदराबाद में है। अभी आप जानते हो यूके की संसद ने आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया था किसको? तनुजा नेसारी को। और चिकित्सा से आपको याद आएगा अभी नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में किसे मिला? स्वांते पाबो को मिला है, जो कि स्वीडिश साइंटिस्ट हैं। और वैसे राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, नेशनल डॉक्टर डे कब मनाया जाता है? 1 जुलाई को। और 1 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि पश्चिम बंगाल के जो दूसरे नंबर के मुख्यमंत्री थे डॉक्टर विधान चंद्र रॉय, उनकी जयंती होती है। अभी आप जानते हो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने global centre for traditional medicine की स्थापना कहाँ पे की? और तो आंसर होगा गुजरात में, गुजरात के जामनगर में। अभी आप जानते हो राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा दिवस यानी कि नेशनल नेचुरोपैथी डे मनाया हमने 18 नवंबर को। और वर्ल्ड फर्स्ट एड डे यानी कि विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस, ये हम सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाते हैं, 2022 में 10 सितंबर को मनाया। और याद है भारत के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? उत्तराखंड के रानीखेत में। अच्छा, असम की बात है जिसकी कैपिटल दिसपुर होती है। एक प्रश्न का उत्तर दो कि अबोर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न ये किस राज्य में स्थापित किया गया? तो आंसर होगा असम में। अब ये क्या है अबोर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न? तो असम में काजीरंगा नेशनल पार्क है, पता है आपको, और ये एक सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है। तो उन गेंडों के सिंगों की राख बना करके जो प्रतिमा स्थापित की गई है उसे ही कहा गया है अबोर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न. तो इसको कहाँ पे स्थापित किया गया है? असम में ही, ये आप याद रखना। और आपकी एक बॉक्सर है लवलीना लीना बोरगोहेन, वो असम की ही है और असम का क्लासिकल डांस होता है सतरिया। और भारत का राष्ट्रीय राजमार्ग टू ये किस राज्य में स्थित है? असम में। कहाँ से कहा? सदिया से धुबरी। और किस नदी पर पूछेंगे तो ब्रह्मपुत्र नदी पर। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी तिरपनवे international film festival of India में Indian film personality of the year के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा चिरंजीवी कोनिडेला। जैसे कि आपको पता है international film festival of India इनका आयोजन कहाँ पे हुआ? अभी नवंबर 2022 में हुआ था। कहाँ पे? गोवा में। और ये कौन से नंबर का है, यानी कि कौन सा संस्करण है? तिरपनवा। तो वहीं पे अभी साउथ एक्टर चिरंजीवी को 2022 के लिए Indian film personality of the year award के लिए चुना गया। आपको बताओ चिरंजीवी को पद्म भूषण भी मिल चुका है, कब? 2006 में। अच्छा, इनके अलावा जो स्पेनिश फिल्म डायरेक्टर हैं कार्लोस सोरा, उन्हें Satyajit Ray life time achievement award भी मिला था। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, अब भी पढ़ रहे हैं, याद रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि। तो याद रखना international film festival of India 2022 कौन सा संस्करण है? तिरपनवा। कहाँ पे हुआ? गोवा में। और फ्रांस इस बार स्पॉटलाइट वाला देश बना है और कंट्री पैकेज के तहत इसकी आठ फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी। कितनी फिल्मों की? आठ फिल्मों की। बाकी और इस फिल्म फेस्टिवल में ही मणिपुर सिनेमा की गोल्डन जुबली को भी सेलिब्रेट किया जाएगा। बाकी आप जानते हो आशा पारेख अभी 2020 के लिए बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला और उससे पहले रजनीकांत को मिला था इक्यावनवा। और पुनीत राजकुमार की बात करें मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार इनको दिया गया। अच्छा, सत्यजीत रे से एक प्रश्न बनेगा आपके कि सत्यजीत रे की पहली फिल्म उसका नाम क्या है? पाथेर पांचाली। कब बनी थी? 1955 में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी याद रखना। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व मत्स्य दिवस ये कब मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड फिशरीज डे? तो आंसर होगा 21 नवंबर को। हर साल 21 नवंबर को ही मनाते हैं ये वर्ल्ड फिशरीज डे के रूप में। ये दिन विश्व भर में सभी मछुआरों, मछली किसानों और संबंधित हितधारकों के साथ एकजुटता प्रदर्शित करने के लिए मनाया जाता है। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे जरूर पूछूंगा। हमारी जो केंद्र सरकार है, इन्होंने 2024 तक मछुआरों और मत्स्य पालकों की आय यानी कि इनकम को दोगुना करने के लिए एक योजना शुरू की थी। बता सकते हो उस योजना का नाम क्या है? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। अच्छा, इसी तरह से एक मिलता जुलता दिन और है, नेशनल फिश फार्मर्स डे, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। वो कब मनाते हैं? वो 10 जुलाई को होता है। तो इसको जरा ध्यान जरूर रखना, आप कंफ्यूज नहीं हो जाओ। और नीली क्रांति का संबंध आपको बताइए किससे है? मछली पालन से हो जाएगा। और भारत का पहला समुद्री शैवाल पार्क पार्क ये कहाँ पे विकसित होगा? तो याद रखना तमिलनाडु में। और आपको याद रखना है कि भारत का पहला ई मछली बाजार एप्लीकेशन फिश वाले, इसको लॉन्च किया था असम ने। और अभी सिक्किम की राज्य मछली कौन सी बनी है? केटली। बाकी भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इंक्यूबेटर ये गुरुग्राम में लॉन्च किया गया। और नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम अभी कहाँ पे स्थापित होगा? ये अरुणाचल प्रदेश में। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा कि दुनिया की अभी सबसे बड़ी ताजे पानी की मछली कहाँ पे पकड़ी गई थी? मछली मछली जल की रानी है, बताओ। तो आंसर होगा कंबोडिया में। ये स्टिंगरे मछली है। अच्छा, इसी तरह से 21 नवंबर को हम वर्ल्ड टीवी डे के रूप में भी मनाते हैं, टेलीविजन डे। और आप जानते हो टीवी के आविष्कारक कौन थे? जॉन लॉगी बेयर्ड। कब बनाई थी? 1924 में। अब ये तो हो गया टीवी डे। एक टीबी डे भी होता है, ट्यूबरक्लोसिस डे, वो हम 24 मार्च को मनाते हैं। वैसे भारत का लक्ष्य कब का है? टीबी को खत्म करने का। टीबी नहीं, टीबी को खत्म करना है। तो आंसर होगा 2025 का। और एक वर्ल्ड रेडियो डे भी होता है, ये हम मनाते हैं 13 फरवरी को। अच्छा, अगर आपसे पूछे कि भारत में 5G का शुभारंभ कब किया गया था, 1 अक्टूबर 2022 डेट याद रखना। और रिलायंस जियो ने 5G का शुभारंभ कहाँ से किया पूछे तो श्रीनाथ द्वार राजस्थान राजसमंद से। बाकी देखो रिवाइज कर लेते हैं नवंबर के डेज कौन कौन से मनाए हमने। तो 1 नवंबर को वर्ल्ड वैगन डे मनाया था, 3 नवंबर को पहला अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व डे, 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु सुरक्षा दिवस भी होता है, 8 नवंबर को वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे, 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस, 10 नवंबर को विश्व विज्ञान दिवस और 10 नवंबर को उड़ीसा ने बाजरा दिवस मनाया, 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और 12 नवंबर को लोक प्रसारण दिवस, पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे भी होता है। 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस, 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस और 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया। 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ टॉलरेंस भी होता है। 17 नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, नेशनल एपिलेप्सी डे।
और अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे भी होता है। अभी 18 नवंबर को नेशनल नेचुरोपैथी डे के रूप में मनाया और 19 नवंबर को टॉयलेट डे होता है और 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया। तो नवंबर के ये इंपॉर्टेंट डेज आपको याद रखने हैं। पढ़ते आगे चलिए बताइए, अभी किस राज्य में सीता माता की दो सौ इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा बिहार में। और बिहार में भी कहाँ पे? बिहार के सीतामढ़ी जिले में। और वहां पे एक स्थान है राधोपुर बस्ती, वहीं पे दो सौ इक्यावन फीट ऊंची सीता माता की स्टेच्यू स्थापित की जाएगी। और इस स्टेचू का निर्माण कौन करेगा? रामायण रिसर्च काउंसिल। और कितनी ऊंची होगी हाइट? दो सौ इक्यावन फीट ऊंची होगी। उसके अलावा याद रखना इसी स्थान पर भारत का पहला सांस्कृतिक दूतावास केंद्र भी स्थापित होगा। अब यहाँ पे बात स्टैचू की है, तो जो भी अभी तक इंपॉर्टेंट स्टैचूज आपकी न्यूज में रही थी एक बार रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बिहार से ही कि भगवान बुद्ध की लेटी हुई यानी कि शयन मुद्रा में सबसे लंबी प्रतिमा ये कहाँ पे बन रही है? बोध गया बिहार में। इसकी लंबाई होगी लगभग 100 फीट। इसके मूर्तिकार है मिंटू पॉल। वहीं अगर बात करते हैं कि स्टैचू ऑफ यूनिटी, ये सरदार पटेल जी की स्टैचू है, कहाँ पे बनी? केवड़िया गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे साधु बेट द्वीप पर। ये दुनिया की सबसे ऊंची स्टैचू है। इसकी ऊंचाई है 182 मीटर और इसके वास्तुकार है राम we Sutar. और स्टैचू ऑफ इक्वलिटी ये हैदराबाद में है। संत रामानुजाचार्य जी की स्टैचू है ये 216 फीट ऊंची और ये बैठी हुई मुद्रा में है। बैठी हुई मुद्रा में दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची स्टैचू है ये। और statue of knowledge, B R Ambedkar ji की स्टैचू को कहते हैं स्टैचू ऑफ नॉलेज, ये बनी है महाराष्ट्र के लातूर में 70 फीट ऊंची। और अभी मोदी जी ने गुजरात के मोरबी में हनुमान जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का भी अनावरण किया था। और 108 फीट ऊंची ही है स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी, जिसका उद्घाटन अभी मोदी जी ने किया बंगलुरु में। ये किसकी स्टैचू है? केम्पेगौड़ा की, जो कि बंगलुरु के संस्थापक थे। और इस स्टैचू के भी वास्तुकार हैं राम we Sutar. और उससे पहले प्रधानमंत्री जी ने आंध्र प्रदेश प्रदेश के भीमावरम में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य की मूर्ति का भी अनावरण किया है। और बताओ, भगवान शिव की सबसे ऊंची प्रतिमा जिसका नाम है विश्वास स्वरूपम, कहाँ पे बनी है? राजस्थान के राजसमंद के श्रीनाथ द्वार में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टैचूज हैं जो आपकी न्यूज में थी, इनको याद रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, अभी हाल ही में भारत और किस देश के बीच नसीम अल बहर 2022 नौसैनिक अभ्यास 2022 का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा ओमान। तो नसीम अल बहर नौसैनिक अभ्यास है ये भारत और ओमान के बीच में। अभी ये इसका तेरहवां संस्करण है और कहाँ पे हुआ? ओमान के तट पर हुआ। पहली बार ये हुआ था 1993 में और अभी आखिरी बार ये 2019 में हुआ था गोवा में, और अभी ये हो रहा है ओमान में। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी ओमान के साथ अल नजाह नाम का एक्सरसाइज भी हमने किया, एक अल नगाह नाम का एक्सरसाइज भी हम ओमान के साथ ही करते हैं। बाकी इस साल हमने एक उदार शक्ति नाम का एक्सरसाइज किया था मलेशिया के साथ में। युद्ध अभ्यास हमने किया अमेरिका के साथ में, कहाँ पे? उत्तराखंड के औली में। हमने अमेरिका के साथ वज्र प्रहार नाम का एक्सरसाइज भी किया हिमाचल प्रदेश के बकलोह में, और हिमाचल प्रदेश के बकलोह में ही हमने खंजर नाम का एक्सरसाइज भी किया था किर्गिस्तान के साथ में। उसके अलावा विनबैक्स नाम का एक्सरसाइज हमने वियतनाम के साथ में किया हरियाणा में, और सिम्बेक्स नाम का एक्सरसाइज ये हमने सिंगापुर के साथ में किया विशाखापत्तनम में। अभी संप्रीति नाम का एक्सरसाइज किया था हमने बांग्लादेश के साथ में, बांग्लादेश में ही। और मालाबार नाम का एक्सरसाइज ये हमने जापान में किया। क्वाड देशों के बीच में होता है, चार देश होते हैं क्वाड देश, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। तो ये सारे ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए 2022-23 सत्र के लिए global partnership on artificial intelligence इसकी अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा भारत। तो अभी 21 नवंबर 2022 को भारत ने global partnership on artificial intelligence की अध्यक्षता हासिल की है। भारत ने किस देश से इसकी अध्यक्षता हासिल की, मतलब अभी तक इसका अध्यक्ष कौन रहा? तो आंसर होगा फ्रांस। और अब 2022-23 के लिए इसकी अध्यक्षता करेगा भारत। वैसे भारत इसका संस्थापक देश भी है, ये भी ध्यान रखना। और ये तो चलो आप पढ़ रहे हो, लेकिन एक प्रश्न आपको जरूर याद होगा कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता अगले साल कौन करेगा? तो आप सभी कह दोगे भारत करेगा। और अभी 2022 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ये इंडोनेशिया के पास है। उसी तरह से याद रखना अगले साल शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता ये भी होगी भारत के पास। अभी इस साल किसके पास है? उज्बेकिस्तान के पास। और अगले साल जो हॉकी वर्ल्ड कप है ये भी भारत पे होंगे। अभी अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 ये भारत में हुए, जिसका मैस्कॉट था शुभंकर ईभा। स्पेन ने उसको जीता है कोलंबिया को हरा करके। और अभी इंटरपोल की 90वीं बैठक ये भारत में हुई थी, भारत की नई दिल्ली में। अगले साल वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप ये होस्ट करेगा भारत। और अगले साल ही street child cricket world cup ये भी भारत में होंगे। जबकि 2025 में ICC women's ODI world cup ये भारत में होंगे। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आपको याद आएगा कि देश का पहला एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी पार्क, जिसे आप शॉर्ट में कहोगे आर्ट पार्क, ये कहाँ पे स्थापित किया गया? बंगलुरु में। और आपको याद हो तो सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा संचालित एक पोर्टल लॉन्च किया था, उसका नाम था सुपेस। प्रश्न एग्जाम में ऐसे पूछा जाएगा, सुपेस का संबंध किससे है? सुप्रीम कोर्ट आंसर करना और आगे बढ़ जाना। हम भी बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, नवंबर 2022 में किसने छठी बार एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच। अब ये टूर्नामेंट होता क्या है? तो साल का जो अंतिम टेनिस टूर्नामेंट है वो यही होता है, ATP finals tennis tournament. ATP मतलब एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल। और आपने पढ़ा है साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. तो उनमें जो टॉप के खिलाड़ी होते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं या उनके बीच में होता है ये कंपटीशन। और अभी इसको जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने। ये कहाँ के प्लेयर हैं? ये सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं। इन्होंने फाइनल में किसको हराया? कास्पर रूड को हराया, जो कि नॉर्वे के प्लेयर हैं। और आपको बता दूं, नोवाक जोकोविच छठी बार इस टूर्नामेंट को जीत चुके हैं। ये इनकी उम्र 35 साल है, तो आप ये भी कह सकते हो सबसे अधिक उम्र के प्लेयर बन गए हैं ये खिताब जीतने वाले। और अभी तक कितने ग्रैंड स्लैम ये जीत चुके हैं? 21। और हमने पढ़ा था सेरेना विलियम्स ये अमेरिका की है, ये 23 ग्रैंड स्लैम जीत चुकी है, जबकि राफेल नडाल जो कि स्पेन के हैं वो 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। और रॉजर फेडरर ने तो संन्यास की घोषणा कर ही दी है, वो तो स्विट्जरलैंड के टेनिस प्लेयर हैं। अच्छा, अभी हमने पढ़ा था कि एटीपी रैंकिंग में नंबर वन पर पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बन गए? तो पढ़ा था ना हमने, बताओ नाम क्या है? कार्लोस अल्काराज, ये स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं। और जब भी टेनिस की बात होती है हम रिवाइज करते हैं साल के चार ग्रैंड स्लैम, इसमें वुमेन सिंगल और मेन सिंगल किसने जीता, क्योंकि ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा। तो एक बार फिर रिवाइज करते हैं। देखो, ऑस्ट्रेलियन ओपन में men single title Rafael Nadal ने जीता, वो स्पेन के हैं। Women single title Ashleigh Barty ने जीता, वो ऑस्ट्रेलिया की है, संन्यास ले लिया इन्होंने अभी। फिर हुआ था फ्रेंच ओपन, जिसे रोलैंड गैरोस भी कहते हैं। मेन सिंगल तो इन्होंने ही जीता है, राफेल नडाल नहीं। और राफेल नडाल को किंग ऑफ क्ले कोर्ट भी कहा जाता है, ध्यान रखना ये भी। इसमें वुमेन सिंगल जीता है ईगा स्वेटेक ने, जो कि पोलैंड की है। फिर हुआ था विंबलडन ओपन, इसका पुरुष एकल वुमेन सिंगल जीता है नोवाक जोकोविच ने, सर्बिया के हैं ये। वुमेन सिंगल एलिना रिबाकिना ने जीता है, ये कजाकिस्तान की है। फिर यूएस ओपन हुआ था, इसमें पुरुष एकल का खिताब जीता है कार्लोस अल्काराज ने, स्पेन के हैं। और वुमेन सिंगल ईगा स्वेटेक ने जीता है, जो कि पोलैंड की है। एक और STATIC प्रश्न बनेगा कि कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन होता है ग्रास कोर्ट पे। ये आप जरूर याद रखना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए नवंबर 2022 में 25वां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन ये कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? तो आंसर होगा जम्मू में। मतलब सरकार की योजनाओं को इंटरनेट के माध्यम से जनता तक पहुंचाना इसका उद्देश्य है। तो ये ई गवर्नेंस सम्मेलन ये इसका 25वां संस्करण है, जो अभी 25 और 26 नवंबर को होगा। कहाँ पे? श्री माता वैष्णो देवी विश्वविद्यालय कटरा जम्मू में। इससे पिछली बार यानी कि पिछले वाला 2021 में हैदराबाद में हुआ था। और इसका शुभारंभ कौन करेंगे? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। और इसकी अध्यक्षता करेंगे जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा।
और गवर्नेंस से आपको याद आएगा, एक गुड गवर्नेंस डे होता है, वो हम 25 दिसंबर को मनाते हैं, अटल जी का बर्थडे होता है उस दिन। और कटरा जैसे ही मैंने आपको बोला आपको याद आएगा कि यहाँ तो दूसरी वंदे भारत ट्रेन चली थी नई दिल्ली से कटरा। पहली कहाँ से कहाँ चली थी? नई दिल्ली से वाराणसी। और अभी साउथ में पहली वंदे भारत या पांचवी, हमारे देश की पांचवी वंदे भारत, या यूं कह दूं साउथ की पहली वंदे भारत, ये कहाँ से कहाँ चली? चेन्नई और मैसूर के बीच में। और अगर पूछे किस नदी पे सबसे ऊंचा रेल ब्रिज बन रहा है, चेनाब नदी के ऊपर बन रहा है। ये सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख ये यूनियन टेरिटरी कब बने थे? 31 अक्टूबर 2019 को। और दो यूनियन टेरिटरीज थे जिनको मिला के एक कर दिया गया। हम बात कर रहे हैं दमन दीव और दादर व नागर हवेली की। कब करा था इनको मिलाकर के एक? 26 जनवरी 2020 में। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत इकसठवें, 61 नंबर पर रहा। यह है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022। टोटल कितने देशों में से? 131 देशों में से भारत 61 नंबर पर रहा है। छह रैंकिंग का सुधार इस बार देखा गया क्योंकि पिछली बार भारत 67 नंबर पे था। और इसमें टॉप पे टॉप पे अमेरिका है, सेकंड पे सिंगापुर है, तीसरे पे स्वीडन है। और इस इंडेक्स को पूछोगे जारी किसने किया, तो अमेरिका की एक इंस्टीट्यूट है पोर्टुलन्स इंस्टीट्यूट, उसने इसको जारी किया है। और इस इंडेक्स को चार पैमानों को ध्यान में रख करके तैयार किया गया। वो चार पैमाने, वो चार पिलर कौन कौन से हैं? टेक्नोलॉजी, पीपल, पीपल यानी कि लोग, प्रभाव और शासन। अच्छा, कुछ और इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस हैं वो भी आप ध्यान रखना, जैसे कि ट्रेवल एंड टूरिज्म इंडेक्स जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया, उसमें भारत 54 नंबर पे है, टॉप पे जापान है। एक ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स आया था जिसको भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ही जारी किया है, उसमें भारत 135 नंबर पे था और टॉप पे था आइसलैंड। और इसी तरह से 135 नंबर पे ही भारत विश्व शांति सूचकांक ग्लोबल पीस इंडेक्स में भी था और उसमें भी टॉप पे रहा था आइसलैंड। अभी मानव विकास सूचकांक आया था जिसको यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने जारी किया, उसमें भारत 132 नंबर पर है, टॉप पे है स्विट्जरलैंड। और अगर पूछे विश्व खुशहाली सूचकांक जिसको यूनाइटेड नेशन ने जारी किया यानी कि हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें भारत 136 नंबर पे था, टॉप पे फिनलैंड था। विश्व भुखमरी सूचकांक में भारत 107वें स्थान पर है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत आखिरी स्थान पे था, 180वें स्थान पे, टॉप पे इसमें डेनमार्क था। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस है, इनको ध्यान में रखना। अब हम बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो आपसे कल पूछा था कि उत्तर पूर्वी ओलंपिक खेलों में टॉप पे कौन रहा, तो आंसर होगा मणिपुर। और इसमें ये हुए कहाँ पे थे पूछेंगे तो मेघालय में हुए थे। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। एक बार फिर से याद दिला दूं कि अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, और कंटेंट या मेहनत अच्छी लगी है तो इसे आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर किया कीजिए। जो भी आपका व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे कोई ग्रुप वगैरह हो गया तो उनके साथ एक बार शेयर ज़रूर कर देना। इससे मुझे भी पॉजिटिव फीडबैक मिलता है और पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलेगा तो काम करने में भी उतना ही मज़ा आता है, आपके लिए कंटेंट तैयार करने में भी उतना ही मज़ा आता है। बाकी इन सभी का कुछ बना करके अपलोड कर दिया गया आपकी CRACK EXAM Application पे। PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगी। CRACK EXAM Application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब यह रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।